Hello friends, welcome to Bimmu's kitchen. कई बार हम खाना बना बना के और खा खा के भी बोर हो जाते हैं, तो हमें कुछ चाहिए चेंज जो टेस्टी भी हो और एकदम हमारा मूड भी अच्छा हो जाए। तो आज और बनाने में बहुत इजी हो, तो आज मैं ऐसी इजी सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो खाने में बहुत टेस्टी और कंप्लीट मील है और चुटकियों में बन जाएगी। ना कुछ भिगोना है, ना सोडा चाहिए, ना ईनो चाहिए, कुछ भी हमें ना बेकिंग पाउडर की ज़रूरत है। बस सिंपल सा एक आटा, ये है चावल का आटा एक कप। इसकी जगह आप चाहें गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं, सूजी भी ले सकते हैं। और एक कप हमने डाल लिया इसमें पानी और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से इसे मिक्स कर लेना है ताकि इसमें एक ही साइड को घुमाते जाएंगे ताकि गांठें ना आए। और अब फिर से हम एक कप पानी इसमें और डाल लेते हैं। तो एक कप मैंने आटा लिया है, उसमें तीन से साढ़े तीन कप हम पानी डालेंगे, साथ साथ डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। हमें एकदम बिल्कुल पतला घोल तैयार करना है। तो इसे बनाने के लिए हमें कोई सोडा नहीं चाहिए, कोई ईनो नहीं चाहिए, कुछ भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पानी और चावल का आटा। अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। अब हमारे पास जो भी फ्रिज में सब्जियां अवेलेबल हो वो हम इसमें डाल सकते हैं। इस तरह से हम एक पतला घोल तैयार कर लेंगे। और मैंने एक गाजर को ग्रेट कर लिया है। आपके पास जो भी आपकी मनपसंद सब्जियां हैं वो आप इसमें ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो ये है ग्रेट की हुई एक गाजर, एक बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्ची आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और मेरे पास रॉ पपाया पड़ा था वो मैंने डाल लिया है। और खूब सारा डाल लेंगे हरा धनिया। यह है कच्चा पपीता, मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट किया है। इसकी जगह आपको जो भी सब्जियां पसंद हो या जो आपके पास अवेलेबल हो आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही हेल्दी रेसिपी बनने वाली है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी हमारा बैटर थोड़ा थिक है और मैं इसमें और पानी डालने वाली हूँ। तो इसमें मैं एक कप और पानी डाल लूँगी क्योंकि हमने बैटर को बिल्कुल पानी की तरह पतला बनाना है। देखिए ये अभी थिक है, तो एक कप पानी और डाल लेते हैं। और फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि अगर घोल आपको लगे पकते समय कि पतला बना है तो आप इसे उस समय गेहूं का आटा एक दो चम्मच या सूजी या फिर बेसन, जो कुछ भी आप चाहें डाल सकते हैं। तो लीजिए हमारा घोल बनके हो गया है तैयार, फुल ऑफ वेजेस के साथ। तो अब हम इसमें स्वादानुसार डाल लेते हैं नमक और साथ में डाल लेते हैं एक छोटा चम्मच काली मिर्ची पाउडर। आप इसमें चाहें तो हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, अगर इसे चटपटा बनाना है। मैंने हरी मिर्ची नहीं डाली है। थोड़े से चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे, थोड़ी मिर्ची तीखी इसलिए मैंने कम डाला है। आप इसे तीखा अपने मनपसंद बना सकते हैं, जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं। तो अब हम नमक और काली मिर्ची को अच्छे से घोल लेंगे और घोल को चेक कर लेते हैं। देखिए बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है, एकदम पतला पानी की तरह बैटर तैयार है। साथ ही मैंने पैन को कर लिया है गरम। तो फ्रेंड्स, इसे पैन पे डालने से पहले एक ध्यान रखना है, पैन को गरम करना है हाई फ्लेम पे और इसे हमने हाई फ्लेम पे ही कड़छी से बैटर डालते जाना है और बैटर थोड़ी हाइट से और फैला फैला के चारों तरफ डालेंगे, एक साथ नहीं डालना है, तब इसकी परफेक्ट जाली बनेगी। इस तरह जैसे मैं डाल रही हूँ कड़छी से थोड़ा थोड़ा सारे घोल डालते जाएंगे और पैन को हमेशा हाई फ्लेम पे गरम करें, तभी इसमें जाली अच्छी बनेगी। अगर आप लो फ्लेम पे रखेंगे तो जाली अच्छी नहीं बनेगी। और कुछ ही सेकंड में ये एक ऊपर से ड्राई होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि पैन पहले से ही अच्छा गर्म था। साइड में हम हल्का हल्का ऑयल लगा लेंगे और जैसे ही इसका ऊपर का लेयर ड्राई हो जाएगा और इसका कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसे पलट लेंगे। बहुत ही पलटने में भी एकदम आसान है, बनाने में इजी है। जो बच्चे सब्जियां नहीं खाते उसे आप इस तरह से सब्जियां भी खिला सकते हैं। खूब सारी इसमें सब्जियां डली है। तो एक डेढ़ मिनट तक हमें इसे एक साइड से सेकना है और उसके बाद हम इसे पलट लेंगे। तो साइडों से हल्का हल्का ऑयल लगा के, बीच में भी चाहे आप ऑयल लगा सकते हैं। अब हम इसे इस तरह साइडों से उठाएंगे और एकदम पलट के तैयार कर लेंगे। तो अच्छा सा क्रिस्प होने देंगे। जब साइडों से एकदम इसका गोल्डन कलर आ जाएगा तो हम इसे पलट लेंगे। देखिए कितनी आसानी से पलटा जा रहा है। इस तरह आप बिल्कुल आसानी से इसे पलट सकते हैं। और दूसरी तरह से हम इसे क्रिस्प होने तक अच्छे से सेक लेंगे। इसमें प्याज का, हरे धनिया का, सब्जियों का बहुत ही एक अच्छा सा टेस्ट आता है और ना ही कोई सब्ज़ी बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। इसे आप सॉस के साथ, चटनी के साथ जैसे चाहें सर्व करें और खाने में तो बहुत ही टेस्टी। एक बार बनाइए, ज़रूर खाइए और आपको मुझे होप है ज़रूर पसंद आएगा। तो दोनों तरफ से हमें इसे ऐसे ही क्रिस्प कर लेना है। तो चलिए फिर से डाल लेते हैं बैटर। पैन को हाई फ्लेम पे रखेंगे और करछी से इस तरह से बैटर को पहले हिलाना है, तभी डालना है, क्योंकि चावल का आटा तले में बैठ जाता है। इस तरह थोड़ा थोड़ा डालना है, हाइट से डालेंगे और दूर दूर डालते जाएंगे। तो ये है इसके जाली बनने का राज। और डालते ही आप देखेंगे कि क्योंकि पैन पहले से गर्म था, ये एकदम ऊपर से ड्राई हो जाता है। साइड से हल्का हल्का ऑयल लगाएंगे और इसे बहुत ही जल्दी ये पलटने के लिए भी तैयार हो जाता है। पतला और एकदम क्रिस्प, टेस्टी, मज़ेदार रेसिपी तैयार है। और फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो आप इसे ट्राई करिए। उसके बाद आप मुझे कमेंट्स के साथ मुझे शेयर भी कर सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you.